स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के इस चैनल में। और आज हम अपनी वर्ब का जो फोर्थ पार्ट है वो स्टार्ट कर लेते हैं। मैंने कोशिश की थी कि आपके वर्ब के थर्ड के अंदर ही, वर्ब के जो पार्ट थ्री मैं करवा रहा था पिछली वीडियो में, कि उसके अंदर ही वो वीडियो कंप्लीट करा दूं, क्योंकि वो ऑलरेडी वीडियो ज़्यादा लेंथी हो गई थी, forty three, I think forty three minutes की चली गई थी। तो इसलिए मैंने इस वीडियो, उस वीडियो को वहीं रोक दिया। और आप लोगों को घर के लिए मैंने कुछ सेंटेंसेस दिए थे कि आप लोगों को ये सेंटेंसेस करने, तो आज वही सेंटेंसेस मुझे करवाने। और इसके बाद जो वर्ब होगी, वर्ब की छोटी मोटी चीजें और बच जाएंगी, वो और बतानी है। और साथ ही साथ अपना बेसिक का शायद दो वीडियो और आएंगी बेसिक के ऊपर, बेसिक के ऊपर दो वीडियो और आएंगी। और उसी के अंदर हम क्या कर लेंगे, अपना कंजंक्शन की भी, बेसिक में कंजंक्शन क्या होता है, इंटरजेक्शन और थोड़ा बहुत प्रीपोजिशन और थोड़ी बहुत हम इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। दो वीडियो आएंगे। फिर हम इसके बाद अपने डिटेल के लेक्चर प्रो, प्रोनाउन, प्रोनाउन को हम फिर डिटेल से करने वाले हैं, इसको स्टार्ट करेंगे। यानी अपना ये पहला लेक्चर होने वाला है। ओके, ये चीज क्लियर हुई। ओके, एक बार जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि हमने जो पार्ट थ्री थी, ये जो पार्ट फोर है, हमने पार्ट थ्री में क्या किया था। मैंने आप लोगों को एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का बताया था, उसके स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, बी की फॉर्म के बारे में बताया था, और हम उसको कन्वर्ट कैसे करेंगे, एक्टिव से पैसिव क्यों लेके जाएंगे, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को बताई थी। फिर यहाँ हमने एग्जाम्पल देखे थे, इन तीनों को मैंने आप लोगों को करवाया था। फिर यहाँ पर इनमें कुछ एरर थे, ये एरर भी मैंने आप लोगों को साथ डिस्कस किए थे। ओके, यहां पर हमने पिछली वीडियो रोक दी थी, या फिर कहीं मैंने रोक दी थी, आपने क्या, मैंने रोक दी थी। आज हम इन तीनों सेंटेंसेस को करने वाले हैं। बहुत बढ़िया सेंटेंस है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इसलिए मेरा मन किया, क्योंकि यार इनको टाइम देना जरूरी है, और टाइम देना जरूरी है इसलिए मुझे लगा कि अलग से एक वीडियो बना लेते हैं। तभी बीच में मैंने डिसाइड किया कि अलग से वीडियो बना के आप लोगों के साथ अच्छे से डिस्कस करूंगा इन सेंटेंसेस को। करते हैं स्टार्ट अपना पहला जो सेंटेंस है। ओके, सेंटेंस में जाने से पहले एक छोटी सी चीज मुझे डिस्कस जो करनी है वो ये कि अगर मैं आपसे पूछूं कि इस पहले वाले सेंटेंस में इसमें कितने सेंटेंस हैं, फिर से सुनो क्वेश्चन मैंने क्या पूछा। मैंने पूछा कि ये जो फर्स्ट क्वेश्चन जो यहां पर लिखा हुआ है इसके अंदर कितने जो हैं वो सेंटेंस हैं, कितने सेंटेंस हैं। अब बच्चा काउंट करेगा, मुझे पता है बच्चा कैसे काउंट करेगा। बच्चा काउंट करेगा, ये जो कोमा लगा हुआ है ये एक सेंटेंस हो गया सर, और ये जो कोमे के बाद आ गया दूसरा, ये हो गया दूसरा सेंटेंस हो गया सर। ऐसा नहीं है, जहां फुल स्टॉप लग जाए या जहां टर्मिनेटर, इसको टर्मिनेटर कहते हैं, टर्मिनेट कर देता है चीजों को English Grammar में, यानी सेंटेंस को खत्म कर देता है। अब जहां ये वाली चीज लग जाए समझ लेना वहां पर एक सेंटेंस ही बनता है। इस पूरे इस फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर एक ही सेंटेंस है। अब इसके अंदर क्लोज दो हैं। अब जरा देखो क्लोज क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है it is a part of a sentence which has its own subject and verb. ये सेंटेंस का ही पार्ट होता है जिसका खुद का अपना एक सब्जेक्ट होता है, खुद का अपने एक वर्ब होता है। क्लियर हुआ? ऐसे समझो एक सेंटेंस में जो क्लोज होता है वो एक अपना सब्जेक्ट रखेगा और एक अपने लिए एक वर्ब रखेगा, ये क्लोज कहलाएगा। अब मैं नहीं जाऊंगा प्रिंसिपल क्लोज या सबऑर्डिनेट क्लोज, उसके बारे में अभी बाद में डिस्कस करेंगे। पहले ऐसे समझो कि क्लोज होते हैं, क्लोज के अंदर खुद का एक सब्जेक्ट होगा, खुद का अपने एक वर्ब होगा, दैट्स इट, उसी को क्लोज कहेंगे। अब मैं सारा रफ कर रहा हूं, ओके। अब जरा आते हैं पहले सेंटेंस में। अब पहले सेंटेंस को ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने की शुरुआत हम करेंगे वर्ब से। अप्लाइड, ये क्या होती है? Main verb. अब हैड, हैड क्या है? हेल्पिंग वर्ब। अब अप्लाई करने का काम किया किसने? ये ड्राइवर ने किया। ये ड्राइवर ने किया तो ये बनेगा सब्जेक्ट। क्लियर? एक बार मैंने जो आपके लिए तो ये सेंटेंस पढ़ा ही नहीं, एक बार जल्दी से सेंटेंस पढ़ देते हैं। If the driver had applied brake in time the accident could have averted. Averted का मतलब है टालना, अवर्टेड का मतलब है टालना। अब आते हैं यहाँ पर, अप्लाई होगी यहाँ पे वर्ब, हैड होगी हेल्पिंग वर्ब, और इस अप्लाई करने को करेगा कौन? ड्राइवर करेगा। क्लियर? इफ यहाँ पर कंजंक्शन है, इफ यहाँ पर कंजंक्शन है, क्यों कंजंक्शन है जरा देखो। मैंने आप लोगों को जैसे बात कहा है कि दो वर्ब को, दो वर्ब को जोड़ना है, दो वर्ब को अगर जोड़ना है तो ये जोड़ने के लिए क्या चाहिए? चाहिए होती है इनके लिए कंजंक्शन। क्लियर? ऐसे ही दो सेंटेंस को जोड़ना है या दो क्लोज को जोड़ना है तो क्या चाहिए? कंजंक्शन। तो यहां पर ये जो कंजंक्शन है वो दो क्लोज को जोड़ने के लिए आई हुई है। दो क्लोज कौन से? ये लगा हुआ है ना, ये कोमा के बाद दूसरा क्लोज स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे, तो दो क्लोज को जोड़ने के लिए आई हुई है यहाँ पे कंजंक्शन। इन क्या है? प्रीपोजिशन। और टाइम क्या है? इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, नाउन है ना। क्या है? मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है कि प्रीपोजिशन आएगी और प्रीपोजिशन के बाद उसके क्या आएंगे? ऑब्जेक्ट। और ऑब्जेक्ट कौन बनते हैं? या तो नाउन बनेगा या, या फिर नाउन का भाई प्रोनाउन बनेगा। क्लियर हुआ यहाँ पे? अब आओ जरा फिर से इस सेंटेंस के ऊपर। If the driver had applied, the article हो गया यहाँ पे। If the driver had applied brakes, क्या लगा देता ड्राइवर? भैया क्या अप्लाई कर देता? ब्रेक लगा देता। तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट, क्योंकि इस एक्शन का रिसीवर बनेगा ना। अप्लाई करने का काम किया ड्राइवर ने, करेगा किसके ऊपर? ब्रेक के ऊपर। तो ब्रेक बनेगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट, ये बनेगा नाउन। क्लियर यहाँ पे? अब दूसरे क्लोज पे तो बाद में चलेंगे, जरा पहले क्लोज को समझो बहुत अच्छे से। If the driver had applied brake in time, अब यहां पर अप्लाई करने का काम कर रहा है ड्राइवर, और लगा क्या रहा है भैया? अप्लाई किसके ऊपर कर रहा है? ब्रेक के ऊपर। अब जरा खुद सोचो, हमें इस सेंटेंस या इस क्लोज के अंदर Passive Verb चाहिए थी या फिर एक्टिव वर्ब चाहिए थी? फिर से सुनो, हमें इस क्लोज के अंदर, फर्स्ट क्लोज के अंदर एक्टिव वर्ब चाहिए थी या फिर Passive Verb चाहिए थी? देखो पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है, पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, उसके ऊपर एक्शन होता है यहाँ पर। और एक्टिव में, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो कौन होता है? वो एक्शन का डूअर होता है। अब एक्शन हो रहा है यहाँ पे अप्लाई करने का, अप्लाई करेगा कौन भैया? सब ये ड्राइवर करेगा ऑब्वियसली। क्लियर? अब ड्राइवर को इस एक्शन का करता हुआ बनाना है, मतलब ये डूअर बनाना है, और डूअर बनाना है तो यहाँ पर वर्ब कौन सी लगानी है? यहाँ पर वर्ब लगानी है हमने एक्टिव वर्ब, यानी एक्टिव वॉइस चीज हमें चाहिए। क्लियर है यहाँ पे? अब जरा बताओ क्या यहाँ पर एक्टिव वर्ब लगी हुई है या फिर Passive Verb लगी हुई है? सर ये पैसिव नहीं है, क्योंकि पैसिव की जो पहचान आपने बता रखी है, पैसिव की तो पहचान ये है सर, ये होती है वर्ब की पैसिव की पहचान, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। सर यहाँ पे तो कहीं पर भी बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, तो ये सेंटेंस भी बिल्कुल सही है यहाँ पे। If the driver had applied brake in time, यानी ये क्लोज बहुत सही है कि अगर ड्राइवर जो है अप्लाइड कर देता, अप्लाई कर देता, क्या अप्लाई कर देता, ब्रेक कर देता, कब, इन टाइम। इन टाइम का मतलब होता है टाइम रहते हुए, तो एक्सीडेंट कुड हैव अवर्टेड, तो एक्सीडेंट को टाला जा सकता था। क्लियर, ये वाला सेंटेंस है यहाँ पे। अब पहला क्लोज तो बिल्कुल सही, क्योंकि करता, करता चाहिए था हमें, डूअर चाहिए था, लगा हुआ है, रिसीवर भी है यहाँ पे, बिल्कुल सही। अब आओ जरा अगले क्लोज के ऊपर, यहाँ पर वर्ब क्या है, यहाँ पर वर्ब अवर्टेड मेन वर्ब है, हैव क्या है यहाँ पे, हेल्पिंग वर्ब है, कुड क्या है यहाँ पे, ये भी हेल्पिंग वर्ब है। अब जरा देखो ये वर्ब आई, इसको अपना सब्जेक्ट चाहिए, क्योंकि मैंने कहा ना अगर वर्ब आएगी, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट तो हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, और इसका सब्जेक्ट कौन बनेगा, द आर्टिकल और एक्सीडेंट। ये एक्सीडेंट ही तो बनेगा, ये बनेगा सब्जेक्ट, ये बनेगा सब्जेक्ट। इतनी चीज क्लियर। अब जरा क्वेश्चन सुनना, अब मुझे बताओ यहाँ पर ये सब, ये वर्ब यानी ये जो क्लोज है, ये वाला जो क्लोज है, इसके अंदर वर्ब कौन सी लगी हुई है, वर्ब इन द सेंस क्या एक्टिव वॉइस लगी हुई है या फिर पैसिव वॉइस लगी हुई है? सर इसके अंदर कहीं पर भी बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म वाला स्ट्रक्चर तो है नहीं, तो इसके अंदर एक्टिव वर्ब लगी हुई है यानी एक्टिव वॉइस लगी हुई है। और एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट कौन होता है, एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट होता है डूअर। तो आओ जरा, एक्सीडेंट यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है, वर्ब कैसी लगी हुई है, एक्टिव लगी हुई है यानी एक्टिव वॉइस लगी हुई है, तो यानी एक्सीडेंट क्या बनेगा यहाँ पर, डूअर बनेगा। अब जरा आओ इसका मीनिंग निकालते हैं। देखो जरा, एक्टिव लगी हुई थी, एक्टिव के अकॉर्डिंग तो सब्जेक्ट क्या करता है, डूअर होता है। अब इससे, इस सेंटेंस का मतलब यह है, अगर ड्राइवर टाइम रहते अप्लाई कर देता, क्या अप्लाई कर देता, ब्रेक अप्लाई कर देता, तो एक्सीडेंट, सुनना जरा, the accident could have averted, तो एक्सीडेंट खुद अपने आप को टाल देता। अरे भैया एक्सीडेंट खुद अपने आप को कैसे टाला, टाल सकता है, एक्सीडेंट को तो टाला जाएगा। एक्सीडेंट भला किसी चीज का एक्शन डूअर कैसे हो सकता है, इसको तो टाला जाएगा। यानी मुझे इस अवर्ट का एक्शन इसके ऊपर कराना है, समझ रहे हो। एक्सीडेंट थोड़ा ना किसी चीज को टालेगा, एक्सीडेंट को टाला जाएगा, एक्सीडेंट को टाला जाएगा। यानी इस वर्ब का एक्शन मुझे इस सब्जेक्ट के ऊपर कराना है। अगर मुझे वर्ब का रिसीवर सब्जेक्ट बनाना है, अगर मुझे वर्ब का रिसीवर सब्जेक्ट बनाना है, तो मुझे वर्ब कैसी यानी वॉइस कैसी लगानी पड़ेगी, वॉइस लगानी पड़ेगी पैसिव वॉइस, तभी तो एक्शन का रिसीवर सब्जेक्ट बनेगा। समझ में आया यहाँ पे? तो यहाँ पर क्या आना था, हैव के बाद यहाँ पर आना था बीन। क्लियर? अब बीन क्यों लगा सर, आओ जरा बीन के ऊपर और डिस्कस करते हैं, बाकी के साथ क्या रिश्तेदारी थी। हैव है, हैव, हैज और हैड, इनकी ना एक कंडीशन है। इनकी क्या कंडीशन है, ये देखो, ये हेल्पिंग वर्ब भी बनती है और मेन वर्ब भी बनती है। जब ये मेन वर्ब बनेगी तब वहां पर डिस्कस कर लूंगा, लेकिन अभी फिलहाल हेल्पिंग वर्ब के, अ, पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं। जब ये हेल्पिंग वर्ब होती है तो ये कहते हैं कि हमारे बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। क्लियर, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। अब जरा यहाँ पर देखो, वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ पर कौन सी होती है, अ, ऐसी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी, अ, मतलब यहाँ पर, यहाँ पर हमें एक ऐसी वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। हैव के बाद हमें अगर इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म मानेंगे, ऑब्वियसली वर्ब की थर्ड फॉर्म तो है ही यहाँ पर, ठीक है, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हुई है, लेकिन ये एक्टिव में गया हुआ है, पैसिव बनाना है, पैसिव बनाना है तो यहाँ पे हमें बी की फॉर्म चाहिए। बी की फॉर्म भी ऐसी फॉर्म चाहिए यहाँ पर जो इसको सेटिस्फाई कर दे, इस हैव को सेटिस्फाई कर दे, क्योंकि इसके लिए तो चाहिए हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब हैव के बाद हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। अब थर्ड फॉर्म चाहिए तो देखो इज एम आर बी, मुझे नहीं लगता कोई बच्चा ये कहे कि ये सर आ सकते हैं, हैव, हैव, हैज, हैड, हैव के बाद ये चीजें आती हैं इज एम आर, तो ये तो आती नहीं, ये बात कट गया। हैज हैव हैड के बाद कभी वर नहीं आता, ये बात गई। बीइंग नहीं आएगा तो ये बचा बीन। देखो ये होती है फर्स्ट फॉर्म, ये होती है सेकंड फॉर्म, ये होती है क्या थर्ड फॉर्म। क्लियर, यहाँ पे ये होगी थर्ड फॉर्म, तो बीन ही जाएगा यहाँ पर। हैज हैव के बाद यहाँ पर बीन लगाना कंपलसरी होगा। यहाँ पर ये सेंटेंस की बात कर रहा हूँ, क्यों लगाना होगा, ये कोई और वर्ब क्यों नहीं लगा सकते, कोई और वर्ब लगा दी तो उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा, यानी सेंटेंस का मीनिंग ही चेंज हो जाएगा। हमें एक ऐसी वर्ब चाहिए जो मीनिंग मीनिंग चेंज ना करे, इस एक्शन का रिसीवर इस सब, अ, सब्जेक्ट को बना दे। अब मीनिंग भी सेम रखना है, इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म भी देनी है, तो ये बीन ही होती है। बीन जो एक तरीके से समझो खाली होती है, ये सेटिस्फाई करती है, खाली मतलब इसमें कुछ नहीं होता, ये सेटिस्फाई करने के लिए आती है, स्ट्रक्चर पूरा करने के लिए आती है, और वही आया है। क्लियर यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या आना था, if the driver had applied brake in time the accident could have been averted. Accident को टाला जा सकता था, यानी इस टालने का एक्शन अब किसके ऊपर हो गया, इस एक्सीडेंट के ऊपर हो गया। आया समझ में? जरा आओ अगले सेंटेंस के ऊपर। अगर ये वाला सेंटेंस नहीं आया ना समझ में तो डोंट वरी, कोई बात नहीं है, अगला आएगा। देखो जरा, The child might have saved if the dri-, if the doctor had taken proper care. अब आओ इस सेंटेंस को करते हैं। अब इस सेंटेंस को करना है तो इफ से कर लेते हैं एक बार। इफ जो है वो कंजंक्शन है, क्योंकि ऑब्वियसली इसके अंदर दो वर्ब और सब्जेक्ट के पेयर आए हुए हैं। देखो यहाँ पर ये रहा सब्जेक्ट और ये रही वर्ब का पेयर, यहाँ पर ये रहा सब्जेक्ट और ये रहा वर्ब का पेयर, ठीक है, यानी ये पूरा पूरा वर्ब का पेयर हो गया। सेम यहीं पर है कंजंक्शन। अब यहाँ पर वर्ब क्या है, इस, इस क्लोज की बात कर रहा हूँ, इफ के बाद वाले की। यहाँ पर वर्ब है टेकन, ये होगी मेन वर्ब। क्लियर, ये हैड हो गया helping verb. Taken what, taken proper care, care बनाने के हम ये पूरा का पूरा हम बना लेते हैं ऑब्जेक्ट, ये बना लिया हमने ऑब्जेक्ट। भैया टेकन क्या रखता, क्या रख लेता भैया, अच्छे से ध्यान रखता। कौन रखता, कौन रखने वाला था, रखने वाला था डॉक्टर। अब डॉक्टर क्या बनेगा, इस एक्शन को करने वाला होगा, तो यहाँ पर ये सब्जेक्ट बनेगा, द आर्टिकल है। अब जरा सोचकर बताओ, इस क्लोज के अंदर हमें वॉइस कैसे लगानी थी, एक्टिव या पैसिव? अगर हमें यहाँ पर एक्टिव लगाया है तो इस एक्शन का डूअर होगा, डॉक्टर जो है वो इस एक्शन को करेगा, डॉक्टर जो है वो टेकन, यानी टेकन क्या मतलब अच्छे से ध्यान रखेगा। तो यहाँ पर जो है डॉक्टर को ध्यान रखता हुआ हमें बनाना है, यानी इस एक्शन का डूअर बनाना है, और हमें यहाँ पर डूअर बनाना है तो वर्ब कैसी लगानी पड़ेगी, एक्टिव लगानी पड़ेगी। तो वर्ब लगी कैसी हुई है सर, एक्टिव ही लगी हुई है, सही सही है। तो यानी इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, मीनिंग भी सही निकाल रहा है कि डॉक्टर अगर अच्छे से ध्यान रखता तो क्या होता, मतलब अभी मैं आगे नहीं जाऊंगा क्योंकि उसमें ही राज सारा खुल जाएगा। The doctor, if the doctor had taken what, taken proper care, clear. यहाँ पे एक्शन का रिसीवर भी बन गया यहाँ पर। अब आओ इसके ऊपर, अब इसमें वर्ब क्या है, सेव्ड है, यहाँ पर सेव्ड होगी मेन वर्ब। इसके बाद ये हैव क्या है, ये है हेल्पिंग वर्ब, माइट क्या है, ये है हेल्पिंग वर्ब, क्लियर। अब चाइल्ड देखो जरा, अब इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट मिला नहीं मिला, तो ये चाइल्ड क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। मैंने कहा ना वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट तो हंड्रेड परसेंट आएगा, तो ये सब्जेक्ट बना इस वर्ब का, इस वर्ब का सेव्ड का सब्जेक्ट बना। अब मुझे बताओ जरा देखकर, ये जो क्लोज है वो एक्टिव में या फिर पैसिव में? सर कहीं पर भी पैसिव वाला स्ट्रक्चर तो है ही नहीं, यानी बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म वाला स्ट्रक्चर तो है नहीं, तो ये जो है ये एक्टिव में लगा हुआ है। अगर एक्टिव में लगा हुआ है तो इस सेव वर्ब का काम, इस सेव को मतलब ये जो एक्शन है ये सेव करने का एक्शन कौन करेगा, ये चाइल्ड करेगा, यानी इस एक्शन को करने वाला कौन होगा, डूअर बनेगा यहाँ पर, क्योंकि एक्टिव में लगा हुआ है। अब जरा डूअर था तो इस सेंटेंस को जब हमने पढ़कर देखा, the child might have saved if the doctor had taken proper care, कहीं ना कहीं इस सेंटेंस का मीनिंग ये था कि बच्चे को बचाया जा सकता था अगर डॉक्टर अच्छे से ध्यान रखता तो, तो बच्चे को बचाया जा सकता था। अरे बच्चे को बचाया जा सकता था या बच्चा बचाता किसी को, समझो जरा। अगर आपने इसको एक्टिव में रखा, माइट हैव सेव्ड, अगर आपने इसको एक्टिव में रखा तो यहां पर ये जो चाइल्ड है वो इस एक्शन का डूअर हो जाएगा। हमें डूअर थोड़ना चाहिए, हमें क्या चाहिए, रिसीवर चाहिए। सर क्या डूअर बना नहीं सकते? अरे बेशक बना सकते हैं, लेकिन पूरा सेंटेंस पढ़ के देखो ना। सेंटेंस में रिक्वायरमेंट ये है कि इस सेव वर्ब का हमें इसके ऊपर एक्शन करवाना है, यानी इस सब्जेक्ट को इस एक्शन का रिसीवर बनाना है, ना कि डूअर बनाना है। अगर मुझे इस एक्शन का रिसीवर इस सब्जेक्ट को बनाना है तो मुझे वॉइस कैसी लगानी पड़ेगी, मुझे वॉइस लगानी पड़ेगी पैसिव। अब अगर मुझे पैसिव लगानी पड़ेगी तो मुझे बी की फॉर्म चाहिए, यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म तो ये रही, बी की फॉर्म हमें यहाँ लगानी पड़ेगी क्योंकि इस हैव को चाहिए ना भाई साहब, हमें तो वर्ब की थर्ड फॉर्म दो ना, तो यहाँ पर हमें बी की फॉर्म फिर से बीन लगानी पड़ेगी। क्लियर, यहाँ पे बीन लगानी पड़ेगी ताकि ये सेंटेंस अपना मीनिंग सही कन्वे कर सके। अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर जो है इस सेव्ड सेव्ड वर्ब का जो रिसीवर है वो ये सब्जेक्ट बन जाएगा। सेंटेंस बना the child might have been saved, बच्चे को बचाया जा सकता था इफ, अगर डॉक्टर उसका ध्यान रखता अच्छे से।
अब जरा देखो सर, आपने ये इफ वाली तो पहले से यहाँ पर शुरुआत में लिख दिया, यहाँ पर आपने बाद में बीच में लिख दिया, ये क्या चक्कर है? हमें कैसे पता चलेगा कि कब कहाँ रखना है? देखो कहीं पर भी रख लो। इफ अगर आप इस इफ वाले स्ट्रक्चर को उठा के पहले लेके आते हो, यहाँ पर भी लेके आते हो, जैसे if the doctor had taken proper care, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही तरीके से लिख सकते हो आप, इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। क्लियर? अब आओ जरा, Rohan jumped the traffic light and fined by the policeman. अब यहाँ पर देखो जंप, ये जो होगी जंप होगी, यहाँ पे जंप ये होगी मेन वर्ब। क्लियर? जंप कौन करेगा? रोहन करेगा, तो ये क्या हो गया? सब्जेक्ट, एक्शन का डूअर चाहिए हमको, ठीक है। जंप्ड व्हाट ट्रैफिक लाइट, भैया ट्रैफिक लाइट जो है यहाँ पर ये नाउन बनेगा, कंपाउंड नाउन कहते हैं। एंड जो होती है वो कंजंक्शन होती है, बाय जो है वो प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। इतनी चीज क्लियर होगी यहाँ पे, द आर्टिकल है। अब आओ जरा, ये फाइंड रह गया, फाइंड का मतलब होता है जुर्माना लगाना। अब ये भी एक वर्ब ही है, ये भी एक वर्ब ही है। अब इस वर्ब के लिए हमें ऐसा तो है नहीं कि सब्जेक्ट नहीं होगा, सब्जेक्ट भी होगा यहाँ पे, तो सब्जेक्ट कौन बनेगा? जरा देखो, Rahul, Rahul is, Rahul is dancing, एक सेंटेंस ये, राहुल, यही सेम राहुल है, Rahul is singing, Rahul is singing. अब जरा देखो, अरे एक ही करता धरता है इन दोनों एक्शन का, एक ही करता धरता है इन दोनों एक्शन का, भैया नाचने वाला भी राहुल, गाने वाला भी राहुल, तो हमें ऐसे नहीं लग सक, ऐसे नहीं लिख सकते Rahul, Rahul is, Rahul is dancing, Rahul is dancing and singing, Rahul is dancing and singing. भैया राहुल जो है वो नाच भी रहा है और गा भी रहा है, तो यहाँ पर इस सिंगिंग वर्ब का सब्जेक्ट कौन बनेगा? ये राहुल बनेगा। इस डांसिंग वर्ब का सब्जेक्ट कौन बनेगा? ये राहुल ही बनेगा। क्लियर? यहाँ पे सेम यही है। देखो ये फाइन और ये जंप करना, जंप का मतलब ये नहीं है कि ट्रैफिक लाइट थी उसके ऊपर जंप करके चला गया, नहीं, उसको क्रॉस करके चला गया, यानी वो रुका नहीं वहां पे ट्रैफिक लाइट में। तो यहां पर ये जंप करने का काम और इस फाइन होने का काम, इसका कर्ता धर्ता कौन है? इसके लिए सब्जेक्ट क्या बनेगा? ये राहुल ही बनेगा, इसलिए मैंने जो है अलग सब्जेक्ट नहीं लिखा है। देखो जब एक ही वर्ब के, मतलब दो वर्ब का एक ही सब्जेक्ट हो तो उनको एंड कंजंक्शन से जोड़कर उनके लिए एक कॉमन सब्जेक्ट रख दो, यही तो करती है ना कंजंक्शन। भैया दो वर्ब को जोड़ दिया, दोनों के एक्शन को जोड़, दोनों के एक्शन को जोड़ दिया हमने यहाँ पर एंड कंजंक्शन से। अब जरा देखो यहां पर एंड से पहले का देखेंगे, Rohan jumped what, Rohan jump, traffic light jump करने का काम कौन करेगा? रोहन करेगा। हमें ये स्ट्रक्चर किसमें चाहिए था? एक्टिव में चाहिए था, क्योंकि डूअर चाहिए ना इस जंप को, मतलब इस जंप करने का डूअर चाहिए, तो रोहन, रोहन इसका डूअर बनेगा, और उसके लिए डूअर के लिए हमें किसकी मदद लेनी पड़ेगी? इस एक्टिव वॉइस की लेनी पड़ेगी। तो क्या इसमें एक्टिव वॉइस लगी हुई है? बेशक एक्टिव वॉइस लगी हुई है, कहीं पर भी बी की फॉर्म नहीं है। ओके, ये बिल्कुल सही। एंड कंजंक्शन के बाद आ जाओ जरा, ये फाइंड लगा हुआ है, इस फाइन को मतलब अब यहां पर देखो जरा, ये एक्टिव में लगा हुआ है क्योंकि इससे पहले कोई बी की फॉर्म नहीं है। अब मुझे बताओ ये फाइन करने, फाइन लगाने का काम करेगा कौन? रोहन करेगा। देखो इस सेंटेंस का मीनिंग हुआ रोहन जो है वो जंप करके चला गया ट्रैफिक लाइट को, ट्रैफिक लाइट को तो उसने जंप किया ही किया, साथ ही साथ भाई उसने फाइन भी लगा दिया। अरे ये क्या कर रहे हो सर, फाइन तो उसके ऊपर लगाया जाएगा ना, और आप लिख भी रहे हो बाय द पुलिसमैन, पुलिसमैन के द्वारा। तो यही तो मैं कह रहा हूं। देखो रोहन ने जंप करने का काम किया, डूअर सही था, बिल्कुल सही था, लेकिन यहां पर फाइन लगाने का काम रोहन नहीं करेगा, फाइन उसके ऊपर लगाया जाएगा। यानी यहां पर मुझे इसको इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा, और यहां पर मुझे इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा, तो यहां पर मुझे वोज लिखना पड़ेगा, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म चल रही थी ना, जंप्ड फाइंड, तो वोज लिखना पड़ेगा यहाँ पर। और ये फाइंड जो वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, तो यहाँ पर ये बनेगा बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखो जरा, Rohan jumped the traffic light and was fined by policeman. Clear हुआ? तो ये थे स्ट्रक्चर आज के जो एक्टिव पैसिव के जैसे करने थे। अब इसके अलावा चीजें हमें सीखनी है, इसकी चीजें हमें सीखनी क्या है, यहाँ पर देखो इन दोनों सेंटेंस में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एक तो देखो इसमें, इसमें सेंटेंस, इस सेंटेंस में टेंस कौन सा यूज हुआ है। अब टेंस बच्चे बताने की कोशिश करेंगे, सर टेंस जो है इसमें हैड अप्लाइड लिखा हुआ है, तो ये पास्ट परफेक्ट है। जरा देखो जरा, ये पास्ट परफेक्ट है, देखो बच्चा यही करेगा ना, पास्ट परफेक्ट है। अब जरा एक चीज देखना, अगर आप इसको पास्ट परफेक्ट मान रहे हो, क्योंकि हैड, हैड अप्लाइड, अप्लाइड लिखा हुआ है, हैड अप्लाइड लिखा हुआ है, आपने इसको क्या माना, पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट माना। देखो पास्ट परफेक्ट मानने का मतलब है, देखो ये एक टाइमलाइन बनाता हूं, ये प्रेजेंट हो गया, ये प्रेजेंट हो गया, इससे पहला क्या हो गया, पास्ट हो गया, इसके बाद वाला क्या कहलाएगा, फ्यूचर कहलाएगा, ठीक है, ये फ्यूचर हो गया। अरे क्या कर रहा हूं मैं, ये फ्यूचर हो गया। अब पास्ट के पास्ट में भी एक एक्शन होता है, उसको कहते हैं पास्ट ऑफ पास्ट। क्लियर यहाँ पे। अब जरा देखो, अब मैं कहूं कि मैंने जो है यहाँ पर मैं वर्तमान में खड़ा हूं दस बजे, ठीक है, दस बजे, सुबह के दस बजे मैं वर्तमान में की बात कर रहा हूं। मैंने कहा मैं जब नौ बजे था तब मेरे भाई, मतलब कि आ, एक बात कहूंगा कि जब मैं नौ बजे घर पहुंचा था, जब मैं नौ बजे घर पहुंचा था तो मेरे भाई ने आठ बजे तक अपना काम खत्म कर लिया था। ये नौ बजे है, ये आठ बजे, यानी नौ के भी पास्ट के पास्ट में बात कर रहा हूं। मैं ये प्रेजेंट में खड़ा होकर बात बोल रहा हूं कि जब मैं नौ बजे घर गया था, जब मैं नौ बजे घर गया था, मेरा भाई काम खत्म कर चुका था। कब काम खत्म कर चुका था वो, मतलब पास्ट के पास्ट में खत्म कर चुका था। तो इसके लिए तो वी टू लगती है, लेकिन इसके लिए क्या लगता है, पास्ट परफेक्ट लगता है, पास्ट परफेक्ट लगता है। देखिए इसको फिर से करवाऊंगा जब मैं टेंस पे जाऊंगा, इसके लिए पास्ट परफेक्ट लगता है। अब जब पास्ट परफेक्ट लगता है तो ऑब्वियसली ये जो एक्शन है ये तो हो गया होगा, ये जो एक्शन है ये तो हो गया होगा। क्लियर यहाँ पे अगर आपने यहाँ पर बोला हैड अप्लाइड, हैड अप्लाइड यानी तो यह पास्ट के पास्ट में हुआ है, पास्ट के पास्ट में हुआ है तो यानी ये तो एक्शन हो चुका है, ये तो एक्शन डन हो चुका है। अब जरा देखो, अगर ये एक्शन हो चुका है, if the driver had applied, अब अगर ये एक्शन हो चुका है, ड्राइवर ने इस एक्शन को लगा दिया, अगर आपने इसको पास्ट परफेक्ट बोला है, पास्ट परफेक्ट का मतलब ये पास्ट के पास्ट में भी हो चुका है, अगर ये एक्शन हो चुका है तो ये बात की बात क्यों बोल रहे हो, समझ रहे हो? इफ द ड्राइवर, अगर ड्राइवर ने अप्लाई कर दिए थे ब्रेक में तो ये एक्सीडेंट क्यों हो गया? इस सेंटेंस का मीनिंग तो ये है ना कि अगर ड्राइवर टाइम रहते अप्लाइड कर देता तो एक्सीडेंट को टाला जा सकता था। यानी इसका एक दूसरा मीनिंग ये निकला कि एक्सीडेंट टला नहीं, एक्सीडेंट हो गया। अगर उसने अप्लाई कर ही दिए होते, अगर उसने अप्लाई कर ही दिए होते ब्रेक, तो ये बात वाली बात बोली क्यों नहीं? अगर आप इसको पास्ट परफेक्ट बोलोगे तो यानी ये यहाँ पर ये हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पास्ट नहीं है, ये कुछ और है। ये मैं आपको डाउट दे रहा हूं मैं यहाँ पे, समझ रहे हो? इस चीज को क्लियर करूंगा मैं आने वाले टाइम में। अब दूसरी चीज यहाँ पर लगा हुआ है, देखो ये हेल्पिंग वर्ब लगी, ये हेल्पिंग वर्ब लगी, यहाँ पे बीन एक और, देखो एक सेंटेंस में तीन तीन हेल्पिंग वर्ब आ सकती हैं। मुझे एक सेंटेंस, एक चीज और समझानी है, एक चीज क्या समझानी है जरा देखो, मोडाल्स, मोडाल्स प्लस में हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये एक स्ट्रक्चर होता है, ये एक स्ट्रक्चर होता है, हिंदी में हम इसको कहते हैं काश, काश मैंने ये काम कर लिया होता, काश मैं वहां चला गया होता, काश मैंने तैयारी कर ली होती। अब जरा देखना, आप बोल रहे हो काश मैंने तैयारी कर ली होती, तो आपका मीनिंग क्या निकल रहा है यहाँ पे? आपने तैयारी नहीं की। आप कह रहे हो काश मैं वहां चला गया होता, इसका मीनिंग क्या है? आप वहां नहीं गए। तो ये मोडाल हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये करते क्या है? ये आपकी इमेजिनेशन, आप इमेजिनेशन कर रहे हो किसी ऐसी घटना को जो अब आप उसको अपोजिट मीनिंग चाहते हो, यानी अपोजिट, अपोजिट मीनिंग कन्वे करने के लिए यूज किया जाता है। अपोजिट मीनिंग अपने पास्ट में ऐसी चीज कर दी, आप चाहते हो कि उसमें कोई फेरबदल हो जाए, इसलिए आप इसका यूज करते हो। तो जरा देखो यहाँ पे ये कह रहा है ना could have averted, could have averted यानी कुड हैव बीन अवर्टेड, यानी ये पास्ट की एक घटना को अपोजिट मीनिंग कन्वे करवाने की कोशिश कर रहा है कि काश ये एक्सीडेंट टाला जाता, लेकिन ये एक्सीडेंट हो गया। ध्यान आया समझ में? समझ मतलब ध्यान क्या समझ में आया ये सारी चीजें? तो ये था आपके सामने एक्टिव पैसिव का एक बेहतरीन एग्जाम्पल, जिसमें हम एक्टिव पैसिव के थ्रू कैसे चीजों को सोल्व करेंगे। अरे देखिए बहुत काम आएगी ये चीज, एक्टिव पैसिव को कैसे यूज करते हैं बहुत काम आने वाली है। क्लियर? सेम टू सेम यहाँ पर भी might have saved, might have been saved, ये मोडाल का स्ट्रक्चर लगा हुआ है। हैड टेकन, ये कोई वर्ब नहीं, ऐसा नहीं कहते हैं कि ये पास्ट है, पास्ट परफेक्ट, इसको ये नहीं कहेंगे, इसको भी करवाऊंगा मैं, लेकिन जब टेंस पे जाएंगे तब वहां पे कराएंगे। तब तक के लिए समझो मैंने इसमें आप लोगों को एक डाउट दे दिया। क्लियर हुआ? तो ये आज के तीन सेंटेंसेस थे जो मैंने छोड़ दिए थे, मैंने करवाए नहीं थे, आज मैं कंप्लीट करवा रहा हूँ। अब इसके अलावा देखो वर्ब की दो और लेक्चर आएंगे, वर्ब के दो लेक्चर और आएंगे, बेसिक के ही होंगे, उसमें वर्ब के अलावा कंजंक्शन, इंटरजेक्शन, प्रेपोजिशन के बारे में मैं डिस्कस करूंगा वहां पे थोड़ा बहुत। फिर इसके बाद हम प्रोनाउन पे चलेंगे, जो प्रोनाउन का फर्स्ट लेक्चर होने वाला है। अब तक तो बेसिक ही करवाया है मैंने। अब बेसिक करवाने के पीछे मकसद ये था, अगर आप लोगों ने अच्छे से ये सारी चीज़ें की। अभी देखिए बेसिक और रहता है, जब प्रोनाउन पे करेंगे वहां कर लेंगे। अब बेसिक करवाने के पीछे मकसद ये रहता है कि अब जब भी मैं प्रोनाउन पे जाऊंगा तो अब आप मुझसे छोटी-छोटी चीज़ें नहीं पूछेंगे, आप परेशान नहीं होंगे कि सर ये नाउन क्या है, यहाँ पर नाउन कौन है, यहाँ पे वर्ब क्या है, सर ये चीज़ समझ नहीं आ रही, दूसरी चीज़ क्या है। तो ये सारी चीज़ें मैं पहले ही बता देता हूँ। ये जो ब्रेक करने का जो सिस्टम है वो यही तो है कि आप लोगों को पता चलता रहे कि यहाँ पे सब्जेक्ट है, नाउन है, प्रोनाउन है, सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें मैं पहले इसलिए करवा देता हूँ ताकि हम डिटेल पे जाएँ तो हमें कोई परेशानी ना हो वहाँ पे। क्लियर यहाँ पे। तो ये वीडियो पसंद आई है तो भैया इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि नहीं बढ़ रहे हैं सब्सक्राइबर, सच बताऊं तो बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं। सब्सक्राइब करो, लाइक करो। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। किसका लिंक मिलेगा सर? सर लिंक मिलेगा टेलीग्राम का और लिंक मिलेगा एफबी का, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। एफबी लिख दिया, एफबी, एफबी का ज्वाइन लिंक मिलेगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही था, और प्लीज़ बताना कि आप लोगों को कैसा लगा। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.